को लेकर ही है। ओपेक ने तो अपना जो फैसला लेना था वो ले लिया, हमारी सरकार ने फैसला नहीं लिया और वो है गैस प्राइसेस पर। साल में दो बार गैस के दाम बदलते हैं, हर छमाही में बदलते हैं, तो एक अप्रैल को नए दाम आपके लिए आते हैं और एक अक्टूबर को नए दाम आते हैं। जो एक अप्रैल के नए दाम आने वाले थे वो तो इस बार नहीं आए, क्यों और क्या है इसका इम्पैक्ट? क्या आगे रिवीजन के तौर है या फिर अब अगली छमाही में ही नए दाम आएँगे? आइए समझते हैं इसके बारे में वरुण के साथ। वरुण बताइए, इस बार तो दाम बदले नहीं?
डेफिनेटली पूरी उम्मीदों पे पानी फिर गया और कुछ नहीं। वो आखिरी तक उम्मीद थी कि फ्राइडे तक, अरे इकतीस तारीख के शायद कैबिनेट आखिरी में कुछ कर देगा, लेकिन कुछ नहीं किया।
शायद आ जाए,
और उसके लिए आपने देखा भी था फ्राइडे को धीरे धीरे रिएक्शंस देखने शुरू हो चुके थे।
आ रहे थे बिल्कुल।
एक आधा परसेंट के आसपास की गिरावट जो खासकर सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है उनमें देखने मिली थी और आज तो ये धराशायी हो गए हैं। क्यों? क्योंकि जो NaturalGas की कीमतें हैं उनमें कोई बदलाव नहीं हुआ है। Eight point five dollar five seven dollar M M B T U के आसपास जो है इसको रखा गया है। खासकर अगर आप देखेंगे जो डिफिकल्ट फील्ड्स होती है वहाँ पे अगर आप देखेंगे तो करीब 2.7 परसेंट के आसपास की कटौती हुई है। वहाँ पे दाम जो है 12.46 डॉलर से कम करके 12.12 डॉलर के आसपास आए हैं। ये दोनों खबरें अगर आप देखेंगे तो नेगेटिव है। जो डिफिकल्ट फील्ड से दाम घटाए गए हैं वो नेगेटिव है रिलायंस और ओएनजीसी के लिए, और जो बाकी दाम नहीं घटाए गए हैं वो खासकर अगर आप देखेंगे तो सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज के लिए नेगेटिव है, क्योंकि लोग ये मान रहे थे कि किरीट पारेख कमेटी की जो रिकमेंडेशन है जिसको ऑलरेडी नवंबर में अप्रूवल मिल चुका था उसको कैबिनेट का अप्रूवल मिल जाएगा, लेकिन वो नहीं मिला है। अगर इनकी सिफारिशें मान ली जाती तो जो फ्लोर प्राइस और सीलिंग प्राइस है एपीएम गैस के लिए उसको तय कर लिया जाता। चार डॉलर जो होता वो फ्लोर प्राइस होता और सीलिंग प्राइस जो है साढ़े छह डॉलर के आसपास होता और हर वर्ष इसमें पचास सेंट के आसपास की बढ़ोतरी होनी थी, लेकिन इस प्राइस को फिलहाल नहीं बदला गया है और इसके लिए आप देख रहे हैं कि ओवरऑल जो गैस प्राइसेस है उसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है। नो डाउट हो सकता है कि कुछ दिनों में ये हो ना हो, अब वो सरकार जानती है कि सरकार क्या करना चाहती है, लेकिन रिकमेंडेशंस काफी अच्छे थे। अब एक तो इसका इंपैक्ट किस पे है, सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज पे सबसे ज्यादा है। क्यों? क्योंकि सबसे बड़ी बात तो यह है कि लगातार आपने देखा था कि गैस की जो कीमतें बढ़ रही थी उसके लिए कंपनियाँ जो है लगातार अपनी कीमतें बढ़ा रही थी और बढ़ा बढ़ा के इन्होंने उसको इस लेवल पे ले आए थे कि पेट्रोल और सीएनजी के दाम अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट एक ही लेवल पे, ज्यादा डिफरेंस है नहीं। तो वो जो डेल्टा इनको मिलता था वो कम हो चुका था, तो और यहाँ से इनके पास प्राइस बढ़ाने की गुंजाइश जो है वो काफी कम है। अगर यहाँ से कीमतें इन्हीं लेवल पे रहती तो अब ये प्राइस तो बढ़ा सकते नहीं, अगर प्राइस बढ़ाएँगे तो पूरी इकोनॉमी इनकी फेल हो जाएगी। इसके लिए इनके लिए सबसे बड़ी दिक्कत की बात है। इसके लिए सोच रहे थे कि अगर दाम घटते हैं तो इनको दाम घटाने का मौका मिल जाता तो वॉल्यूम ग्रोथ जो है वो काफी अच्छी होती। इसके लिए इनके लिए सबसे बड़ा नेगेटिव है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो fertiliser, tiles companies, power companies ये सब सोच के बैठी थी कि दाम घटेंगे, लेकिन वो ऐसा हुआ नहीं है। इनके लिए नेगेटिव है। सिर्फ पॉजिटिव थोड़ा बहुत अपस्ट्रीम कंपनीज के लिए है, हालाँकि उनके लिए भी जो NaturalGas के दाम नहीं चेंज किए वो पॉजिटिव है, लेकिन जो डिफिकल्ट फील्ड्स है उसके दाम घटा दिए तो उनके लिए भी इतना बड़ा पॉजिटिव नहीं है, लेकिन ठीक है नहीं घटाए हैं जो NaturalGas के दाम वो थोड़ा बहुत पॉजिटिव है। इसके लिए आप इस तरह का रिएक्शन देख रहे हैं। अब एक बात अच्छी भी है इसमें दीप कि अगर समझो किरीट पारिक कमेटी की तो रिकमेंडेशन इन्हें लागू नहीं की। हम्म। अगर पुराना फॉर्मूला लागू कर देते तो क्या होता? तो 25 परसेंट बढ़ जाते गैस के दाम।
हम्म। बढ़ जाते हाँ, अच्छा हाँ।
वो भी तो नहीं किया। हाँ वो भी नहीं किया इन्होंने।
तो शायद इसलिए फर्टिलाइजर स्टॉक्स ऊपर है आज कि एक वो डर था कि बड़े हुए दाम आ सकते हैं हाँ।
हाँ वो डर था, वो नहीं हुआ। वो भी नहीं हुआ है। लेकिन ज़्यादा लोगों को उम्मीदें ये थी कि शायद रिकमेंडेशन मान ही ली जाएगी।
हम्म। किरीट पारिक कमेटी वाले हाँ।
वो नहीं हुआ।
सो आप कह रहे हैं कि जो फॉर्मूला में बदलाव है किरीट पारिक कमेटी के और जो पुराना फॉर्मूला है उस हिसाब से किरीट पारिक कमेटी के हिसाब से कम होने चाहिए थे दाम और पुराने फॉर्मूला के हिसाब से बड़े होने।
हाँ कम होने चाहिए थे दाम। बढ़ने चाहिए थे।
तो इसे मार्केट न्यूट्रल इवेंट ही फिर मान लें फॉर the moment हाँ किरीट पारिक कमेटी के आ जाएगी।
दोनों नहीं हुआ है। मार्केट न्यूट्रल लेकिन उम्मीदें थी ना। किरीट पारिक कमेटी की रिकमेंडेशन मान ही ली जाएँगे ऐसे लोग सोच के ही बैठ गए थे।
हम्म।
इसके लिए आपने थोड़े दिन पहले देखा होगा कि इस तरह के upgrades city gas distribution companies पे आए थे।
हम्म। right
लगातार हम देख रहे थे जेफरीज मैक्वेरी सब प्राइस टारगेट बढ़ाते जा रहे थे क्योंकि उनको ये उम्मीद थी। अब वो नहीं हुआ।
तो अब अगले छह महीने के लिए पानी फेर दिया इसमें।
तो अब अगले छह अब इसमें मज़ा और एक चीज़ का आया दीप कल ये ओपेक प्लस ने अपना उत्पादन घटा दिया है।
हम्म। कर दिया। हम्म।
तेल के दाम बढ़ गए हैं। अब इससे हो सकता है कि आने वाले दिनों में गैस के दाम भी बढ़े।
हाँ हो सकता
अगर आप कमेटी के रिकमेंडेशंस को नहीं मान रहे तो मतलब लोग ये सोचते थे कि चलिए जनवरी से NaturalGas के दाम घटे तो शायद अगले रिवीजन में अगर इस बार नहीं माना तो अगले रिवीजन में तो दाम घटेंगे। अभी फिर बढ़ना चालू हो गए। <laughs> आप क्या करोगे?
तो परेशानी दोनों तरफ़ से है आप एक्सेप्ट करें तो भी नहीं करें तो भी। बट फ़िलहाल रिकमेंडेशन एक्सेप्ट नहीं करी है इसलिए जो पुराने दाम थे वो ही कंटिन्यू होने वाले हैं। शुक्रिया वरुण ये खबर समझाने के लिए कि एक्चुअली हो क्या रहा है पूरा।